Welcome students. तो आज हम inverse of a subset of a group के बारे में पढ़ेंगे। इसे हम किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। एक नया subset हम डिफाइन करने जा रहे हैं, तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले हम मान लेते हैं कि जी हमारे पास कोई भी एक ग्रुप है और यहाँ पर हमने क्या लिया, H, हमें क्या लेते हैं, एक subset लेते हैं जी का। देखिए subgroup नहीं कह रहा मैं, subset कह रहा हूँ सिंपली कि हमने H एक subset लिया जी का। तो हम एक नया सेट डिफाइन करते हैं H इनवर्स। तो इसमें हमने क्या करना है कि आपने क्या करना है कि एक एलिमेंट लेना है X में से और उस एलिमेंट का हमने इनवर्स है जो वो फाइंड आउट कर लेना है। तो जो इनवर्स का हमारे पास ये नया सेट बनने वाला है, इसे हम डिनोट करेंगे H इनवर्स से। ओके, फॉर एग्जांपल हम सिंपल सी बात ले लेते हैं, जैसे कि Z4 ग्रुप ले लेते हैं हम अंडर एडिशन मॉड्यूलो 4। इसमें एलिमेंट्स कैसे हैं हमारे पास, ये इसके पास हमारे पास एक एलिमेंट्स हैं। मैं H इसका एक subset ले लेता हूँ 0 एंड 1। ओके, तो इसका इनवर्स हमारे पास क्या मिलेगा, आइडेंटिटी का इनवर्स क्या होता है। एक बात और देखिए, अगर हमारे पास ये ग्रुप का ऑपरेशन चलेगा ना, उसका इनवर्स, ओके ठीक है, तो ज़ीरो है, आइडेंटिटी है, एडिशन के अंदर इसका इनवर्स क्या होगा, खुद वही होगा। और वन का जो इनवर्स रहता है हमारे पास अंडर एडिशन, वो क्या रहता है, थ्री रहता है। वन में हम क्या ऐड करेंगे कि हमें फोर मिले, दैट इज़ थ्री। तो ये बनेगा हमारे पास थ्री, ये सेट बन गया। ओके, एक और सेट लेते हैं। सिंपली हम क्या करते हैं, हमने वन ले लिया, अब इसका इनवर्स क्या होगा, सिंपली थ्री। ओके, तो फिर से हम वही चेक करेंगे। अब हमने एक नया सेट डिफाइन किया, फिर से हम वही चेक करेंगे क्या ये हमारे पास एक subgroup बन सकता है। तो इसी एग्जांपल में आप देख सकते हैं, ये हमने एक ग्रुप लिया, ठीक है, H हमने एक subset लिया वन, उसका इनवर्स किया ये, बट ये इसका एक subgroup नहीं बन रहा। तो इसका मतलब जो H इनवर्स किसी भी एक subset का हम डिफाइन करते हैं तो वो नेसेसरी नहीं है कि वो एक हमारे पास एक subgroup बने। ओके, ठीक है, ये भी देख सकते हैं हम, ये भी हमारे पास एक subgroup है, वो नहीं बन रहा क्योंकि ज़ीरो है थ्री है, इसमें three plus three that is two, two नहीं है। इसमें भी देखिए थ्री प्लस थ्री क्या होगा हमारे पास, टू होगा। सिक्स, सिक्स को टू फोर से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर टू, टू इसमें बिलोंग नहीं कर रहा, तो इसका मतलब ये सेट भी हमारे पास इन, जो है एक ग्रुप subgroup नहीं फॉर्म कर रहा। तो आगे बात आती है कि क्या कुछ ऐसी कंडीशन है कि अगर हम इम्पोज करें कि जो ये H इनवर्स है वो हमारे पास एक subgroup बन जाए, तो वो कंडीशन क्या है कि यहाँ पर हमने H एक subset लिया था, ठीक है, तो रिजल्ट क्या आता है कि अगर हम H को एक subset लेने की जगह हम एक उसको subgroup ले लें, ठीक है, अगर हम एक subgroup लेंगे उसका H इनवर्स जो है उसको फाइंड आउट करेंगे तो वो हमेशा हमारे पास एक subgroup ही बनेगा। तो अब बात करते हैं हम इस रिजल्ट की कि इफ़ H हमारे पास क्या है, एक subgroup है, ओके, तो H इनवर्स जो है वो subgroup बनेगा। एडिशनली क्या होता है, जब हम इस एक subgroup का इनवर्स फाइंड आउट करते हैं वो खुद हमारा H के इक्वल आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पर हमारे पास जो कंडीशन होती है, ठीक है, कि H को हमने subgroup लेना है, तो देखिए बहुत ही इजी सा प्रूफ है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये शो करेंगे कि H subset है हमारे पास H इनवर्स का। तो अब हम क्या करते हैं, X कोई भी एक एलिमेंट ले लेते हैं H में से, और H हमारे पास एक subgroup है, इट मीन्स जो X इनवर्स एलिमेंट है वो H में हमारे पास बिलोंग करेगा। X इनवर्स एक subgroup है और X इनवर्स जो है H में हमारे पास जो है वो बिलोंग करेगा। तो अगर ये इनवर्स एलिमेंट H में बिलोंग कर रहा है तो जब मैं इस एलिमेंट का इनवर्स फाइंड आउट करूँगा तो वो किसमें बिलोंग करेगा, H इनवर्स में। और इस एलिमेंट का इनवर्स क्या है, X, that is X element है, वो बिलोंग कर रहा है हमारा H इनवर्स में। तो यहाँ से क्या इम्प्लाइज हुआ कि जो H है मेरे पास वो subset बन गया H इनवर्स का। अब हमको क्या प्रूफ करना है, उसी तरह से H इनवर्स subset होगा हमारा H का। तो यहाँ से H इनवर्स है तो इसका कोई एलिमेंट लेते हैं हम, H inverse मान लेते हैं कोई एलिमेंट है जो इसमें बिलोंग कर रहा है, और जो ये H है हमारा वो किसमें बिलोंग करेगा, H को। अब H H में बिलोंग कर रहा है तो H एक subgroup है, तो it means H inverse belong करेगा हमारे पास H को। H इनवर्स हमने लिया कहाँ से था, H इनवर्स बिलोंग किया H को, तो it means H inverse subset होगा यहाँ पर H का। और इन दोनों से हमारे पास जो H इनवर्स है वो किसके इक्वल आ जाएगा हमारे पास, H के। ये तो काफ़ी हमारा सिंपल सा इजी सा प्रूफ था। मेन बात यह है कि अगर हम एक subset लेंगे तो वो subgroup नहीं बनेगा, बट अगर हम एक subgroup लेंगे तो H इनवर्स जो हम निकालेंगे वो खुद ही हमारे पास जो है H के इक्वल आने वाला है।